मेरे परिवार जनों, पूरे देश में आज कल उत्सव का माहोर है, आज मैं यहां छत्तिस गड़ में भी यही भाव, यही उमंग, यही उत्सा, यही उत्सव देख रहा हूँ, उत्सवों के इस मौसम में हर खुसी इस बार डबल हो गई है, इस बार भारत अपनी उपलब्तियों का उत्सव भी मना रहा है, कुछी दिन पहले हमारे वेज्यानिकों ने भारत को चांद पर पहुँचा दिया, भारत का चंद्रियान वहां पहुचा, जहां दुनिया का कोई देश नहीं पहुच पाया था, और जैसे हमारे 36 गड़ में लोग कहते हैं न, 36 गड़िया सबसे बढ़िया, वैसे ही आज दुनिया के लोग कह रहे हैं भारत का चंद्रियान सबसे बढ़िया, इन सफलताओं के बीच भारत ने जी ट्वेंटी सिकर सम्मेलन का सफल आयोजन किया, सफल जी ट्वेंटी हर देश वासी की तपस्या का परणाम है, 140 करोड भारतियों के परिश्रम का परणाम है, जी ट्वेंटी की एक और बहुत बड़ी विशेशता रही है, एक और बड़ी सफलता रही है, जिन छोटे छोटे देशों की आवाज, बैस्वीक मंचों तक नहीं पहुच पाती थी, उनको पहली बार जी ट्वेंटी में इतनी बड़ी भागिदारी मिली है, अपनी जड़ों से जुड़े रहने की वज़े से, आज भारत इतना बड़ा काम कर पाया है, जो वंचित है, उसे वरियता देना, यही आज के भारत की प्रात्विक्ता है, जिन गरीबों, वंचितों, गलीतों, पिछडों, आदिवासियों की आवाज दबी हुई थी, उनके सपनों को हमने संकल्पों में बदला है, और मुझे खुशी है कि G20 को सफल मनाने में 36 गड़ की जनता की भी सीधी भागिदारी रही है, आपने नवार राइपूर में G20 की इतनी सफल बैठक कराई, आपने इतने अच्छे से महमानों का स्वागत किया, उनको 36 गड़ की संस्कृती, यहाँ के खानपान, यहाँ के भिशेस्ताओं, यहाँ के सामर्थ के बारे में बताया, इससे पूरी दुनिया में 36 गड़ की चर्चा हुई है, यहाँ का गवरो बड़ा है, एक समय था जब 36 गड़ की पहचान, नक्सली हमलों और हिंसा से ही हुआ करती थी, भाजपा सरकार के प्रयासों के बाद, आज 36 गड़ की पहचान, यहाँ के विकास कारियों की वज़े से हो रही है,